अब आज वाली क्लास ऑनवर्ड्स जो टॉपिक हमने डिस्कस करना है वो Coordinate Geometry का ही फर्दर थोड़ा सा एक्सटेंशन है और बहुत सिंपल है। तो जो डिस्कस करना है हमने अब onwards point, that is actually equation of a line. अब सबसे पहले आज वाली क्लास में इसका बिल्कुल बेसिक लॉजिक समझते हैं। तो जब एक बार ये पॉइंट की डिस्कशन हमें प्रॉपरली समझ में आ गई तो एक्चुअली ये टॉपिक हमारा फॉर एवर रेडी हो गया और बहुत सिंपल है। तो आज वाली क्लास में सबसे पहले इसका बिल्कुल बेसिक लॉजिक देखो। अब देखो, हमने कभी अलजेब्रा में लीनियर इक्वेशंस देखी होती हैं, हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशंस भी देखी होती हैं। तो अब जब हमने अब से पहले कभी इक्वेशन का नाम सुना होता है तो हमारे माइंड में ये थॉट आता है कि इक्वेशन को सॉल्व करके कोई आंसर आएगा। पर Coordinate Geometry में equation of a line का मतलब कुछ और है। Equation of a line का मतलब है एक ऐसी कंडीशन जो कि उस लाइन के ऊपर लाई करने वाला हर एक पॉइंट सेटिस्फाई करेगा। अब देखो इस बात का मतलब क्या बना, सिंपली हमने एक्स और वाई एक्सिस बनाए और मान लो ये कोई भी लाइन हमने बना दी, तो सिंपली दो पॉइंट्स को ज्वाइन करके हमने एक लाइन बनाई, ये हमने पहले भी करा हुआ है, ग्राफ के ऊपर पॉइंट्स को ज्वाइन करके लाइन बनाई। तो उस लाइन को सेटिस्फाई करती कोई कंडीशन अगर बनाई जाए तो लाइन की जो कंडीशन बनती है, जो equation of a line बनती है, that is always actually a linear equation. इस बात का मतलब क्या हुआ, लाइन की जो इक्वेशन होगी वो हमेशा इस फॉर्मेट की होगी, a x plus b y is equal to c. देखो ये एक लीनियर इक्वेशन है। लीनियर इक्वेशन होने का मतलब क्या हो गया, कोई नंबर मल्टीप्लाई करता होगा x के साथ प्लस कोई number into y is equal to some constant. तो ये है एक लीनियर इक्वेशन। जब भी कभी हम लाइन की इक्वेशन बनाएंगे वो हमेशा एग्जैक्टली इसी फॉर्मेट की आएगी। तो जो कोई पॉइंट भी इस लाइन के ऊपर लाई करता होगा वो इस कंडीशन को फुलफिल करेगा। इसका मतलब क्या बना, मान लो किसी ने हमें दिया कि x प्लस वाई बराबर है टेन के, तो this is the equation of a line, this is a linear equation. Linear equation हमेशा equation of a line होती है। तो अब ये कोई इक्वेशन हमें किसी ने दी, किसी ने कहा कि चेक करो कि क्या एक पॉइंट टू कॉमा इलेवन इस लाइन के ऊपर लाई करता है। तो हमें क्लियरिटी है कि जो कोई पॉइंट इस लाइन के ऊपर लाई करेगा वो इस लाइन की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, मतलब इस कंडीशन को फुलफिल करेगा। तो हमने सिंपली इस पॉइंट टू कॉमा इलेवन को यहाँ पे एक्स और वाई की जगह फिल करा, ये आ गया two plus plus eleven that is thirteen which is not equal to ten. तो हम डायरेक्टली बोल पाए कि ये पॉइंट इस लाइन के ऊपर लाई नहीं करता। क्यों? क्योंकि वो इस कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा। तो ध्यान में रखना कि equation of a line का एक्चुअली मतलब होता है एक ऐसी कंडीशन जो कि उस लाइन के ऊपर लाई करने वाले हर एक पॉइंट ने सेटिस्फाई करनी है।
तो अब इस चैप्टर का टास्क क्या है, जो टॉपिक अब हम डिस्कस करने लगे हैं उसका काम ये है कि हम ये कंडीशन एक्चुअली बनाना शुरू करें, और बहुत सिंपल रूट है इनको बनाने का जो प्रोसेस है that is very straight forward. पर पहले हमें ये क्लैरिटी होनी चाहिए कि इस बात का एक्चुअली मतलब क्या होता है। तो अब इसमें दो तीन बहुत सिंपल सी बातें और समझते हैं, फिर इक्वेशन ऑफ अ लाइन बहुत ही। अब देखो हमें कहा गया कि चेक करो कि ये पॉइंट फोर कॉमा माइनस टू इस लाइन के ऊपर लाई करता है कि नहीं करता। अब देखो सबसे पहले ये रिकॉग्निशन बनाना शुरू करना कि this is a linear equation. तो अब इसके ऊपर कोई पॉइंट अगर लाई करता है कि नहीं करता, तो हमें क्लियरिटी है कि सिंपली इस पॉइंट को हमने पुट करा इसके के ऊपर, three x plus five y बराबर था टू के, एक्स की जगह फोर, वाई की जगह माइनस टू फिल करा, तो टू इस तरफ बराबर आ रहा है टू के, तो ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। इसका मतलब ये पॉइंट इस लाइन के ऊपर लाई करता है। तो हमारे माइंड में एग्जैक्टली ये बोल पाने का प्रोसेस सही बनना चाहिए। अब इसी पॉइंट पे ये नेक्स्ट क्वेश्चन करो। अब देखो इस क्वेश्चन में हमें गिवन था कि this line y is equal to x minus two bisects the join of these two points. अब देखो इसका मतलब क्या हुआ, ये कोई दो पॉइंट्स थे, मान लो ए और बी, कोई और लाइन अगर इनके, इनको बाइसेक्ट करती है तो इट मीन्स कि ये लेंथ इसके बराबर है। इट मीन्स कि ए और बी का जो मिड पॉइंट होगा वो इस लाइन के ऊपर लाई करेगा। तो हमें क्या करना चाहिए था, सिंपली इन दोनों पॉइंट्स का मिड पॉइंट निकाल देना चाहिए था। जो इन दोनों पॉइंट्स का मिड पॉइंट बनता वो इस लाइन के ऊपर डायरेक्टली लाई करता। तो इस लाइन के ऊपर अगर लाई करेगा तो इस लाइन की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। तो y जो कि simply three minus five upon two which is minus one बराबर होता थ्री इंटू एक्स माइनस टू के। तो अकेला टारगेट था क्या था कि इस एक्सप्रेशन को हम लोग बिल्कुल सही बना सकें। Simply three into a plus two which is three a plus six by two, हमने एलसीएम लिया, वहाँ से ए का फाइनल आंसर आ गया माइनस फोर बाई थ्री। तो इस लैंग्वेज की इंपॉर्टेंस क्या थी कि हमें समझ में आता है कि if this line is bisecting the join of these two points, इसका मतलब वो लाइन इन दोनों पॉइंट लाइंस को ज्वाइन कर, पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली लाइन के एग्जैक्टली मिड पॉइंट से पास करेगी। तो दिस वाज द रिक्वायरमेंट। अब नेक्स्ट देखते हैं।
अब इस क्वेश्चन में हमें कहा गया कि find the point of intersection of these two lines. दो लाइंस जब आपस में इंटरसेक्ट करेंगी तो वो इंटरसेक्ट करेंगी एक पॉइंट के ऊपर, पर इन दोनों लाइंस का जो इंटरसेक्शन है उसको ऑब्जर्व करो कि सिंपली हमें दो साइमल्टेनियस इक्वेशंस गिवन थी। किसी ने अगर कहा कि इन दोनों लाइंस का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन फाइंड करो तो एक्चुअली हमने क्या करना है, सिंपली इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करके x और y की कॉमन वैल्यू फाइंड करनी है। तो अब हमें क्लियरिटी है कि वो हमने वो पॉइंट फाइंड करना है जो कि दोनों के ऊपर लाई करे। तो एक्चुअली हमें वो पॉइंट फाइंड करना है जो कि इन दोनों इक्वेशंस को सेटिस्फाई करे। हमने इन दोनों को साइमल्टेनियसली अब सॉल्व करना था, तो इन दोनों को एक साथ सॉल्व करने के बहुत सारे रूट्स पॉसिबल थे। अब सिंपली यहाँ पे माइनस वाई, यहाँ पे थ्री वाई, हमने सेकंड वाली इक्वेशन को मल्टीप्लाई करा बाय थ्री, तो ये सेकंड वाली इक्वेशन बन गई nine x minus three y equal to minus twenty seven. हमने इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई करा बाय थ्री ताकि कि यहाँ पे माइनस थ्री वाई, यहाँ पे प्लस थ्री वाई, और अब हमने फर्स्ट और थर्ड इक्वेशन को आपस में ऐड करा दिया, तो हमें मिल गया straight forward thirteen x is equal to minus twenty six, वहाँ से एक्स आ गया माइनस टू। हमने इसे किसी भी एक इक्वेशन में फिल करा, वहाँ से वाई आ गया थ्री, तो रिक्वायर्ड पॉइंट तो आ गया माइनस टू कॉमा थ्री। अब हमें दिया गया कि this point is also lying on this line, तो एक्चुअली अगर ये पॉइंट इस लाइन के ऊपर भी लाई करता है तो सिंपली इस पॉइंट को इस लाइन की इक्वेशन में डाले जाने पे इसका आंसर भी फोर आना चाहिए। तो माइनस टू कॉमा थ्री को हमने इसमें फिल करा, two k minus one into minus two, minus two into three, six equal to four, वहाँ से के आ गया माइनस टू। तो इस क्वेश्चन में अब एक लैंग्वेज ध्यान में रखना। इसी क्वेश्चन को बोलने का एग्जामिनर का तरीका ये हो सकता था कि these three lines, first line, second line and this third line are concurrent. अगर हमें कोई ये लैंग्वेज दे कि these three lines are concurrent, तो हमें क्लियरली बताया गया है कि ये तीनों लाइंस इंटरसेक्ट करती हैं एट अ सिंगल पॉइंट, और हमसे कहा जाता कि find the value of k। तो हमें समझ में आता है कि इस क्वेश्चन की लैंग्वेज भी एग्जैक्टली सेम ही है, सेम तरीका ही हुआ। पहले हम क्या करते, फर्स्ट टू लाइंस को सॉल्व करके पॉइंट फाइंड कर लेते और फिर उस पॉइंट को हम थर्ड वाली लाइन में पुट करा देते। तो इस लैंग्वेज को भी ध्यान में रखना। कभी अगर दिया जाए कि these three lines are concurrent, या चेक करने को कहा जाए कि check whether these three lines are concurrent or not, तो हम क्या करते, पहले दो लाइंस को सॉल्व करके पॉइंट निकाल लेते और फिर उस पॉइंट को थर्ड वाली लाइन में चेक करते कि वो लाई करता है कि नहीं करता। तो इस लैंग्वेज को भी ध्यान में रखना। अब बिल्कुल इस